हलो अस्वाम अलेकूम बेवर्ड्स मन्नो के हल्दी किचन में आप बड़ों को वेलकम है आज जो रेसिपी में आपके लिलनाई हूँ वो है चीजी कार्लिक ब्रैड बहुत ही असान और बहुत ही मसेतार उमीद करती हूँ आपको जुरूर ट्राय करेंगे और इंजॉय पर मैं जो बना रही हूँ ये 6 स्लाइसे होंगे इसके ठीक है और इसके हमें कट नहीं करने हैं कॉर्णर्स तो पहले हम इसका मक्षन में पेस्ट बना रही हूँ और ये मेल्टेड होना चाहिए रूम टेम्परेचर वाला ये तीन टेबल स्पून के खरीब मैं इसमें ले ठीक है दो और ये तीन चाहिए ये हमने इसमें मक्षन ले लिया पेस्ट हमें बनाना है जिसने बिल्कुल पिगलावा नहीं ले ये मैंने लस्टन के जवें हैं जो के फूटेवे पिसेवे से हैं ये तकरीबन एक टेबल स्पून है ये मैं इसमें डार चाहें तो आप इसी मेजेए में कर लीजिएगा जाहें तो कटुकस पे कर लीजिएगा जिस सकता आपका असानी ओ उस साना कर लीजिए ये औरिगानो है वनटीस पून बिमेंस में शर्म चलिए अब प्रेट पर लगाना हम शुरू करते हैं यहां पर मैं इस तरह कर से इसको बिच्छा लेती हूं दो और ले लेती हूं साथ ही तके इनके सैनुच देगा रहा हो जाएं ठीक है एक एक स्लाइस पर हम यह लगें इस तरह से जमावा सा मक्कान है इसलिए आराम से लग अदोली अच्छी तरिए से पहलाती है तो यह दुख सकते हैं थीइ ये आफ है जिए इफ इस तिर्षपर लोगा गोलती कर जाते हैं वह यह जोता है कै इसको यह एंनों पर जोड़ते हैं इस तरह से एनों यह बिलकुल इस तरह से लिया है नहों दोहु जोटते हम थार थी ठीक है इसमें यहां पर चीज लगा देती हूं क्योंकि हमने चीजी गार्लिक ब्रेट बना रहे हैं तो मैंने यहां पर मुझरिला चीज लिए वह मैंने इसके साथ लगा रहे हैं अभी भी इस तरीक इसे करना है आपको जो अकसर मैजोरिटी कर रही होती है बच्चे वगर्हा तो इस तरह नहीं करना है बलके हमने इसके उपर प्लेन डायरेक्शन हो लगा तो आप यह देखें यह इस तरी है ठीक है अभी जो चीज आपको दिखाने में में उपर लग दिया है इसको मैं हटा दें तो दोनों को आपस में जोड़िएगा एक तरफ से प्लेन होना चाहिए यह जो मखन लगवा हिस् देलिएं जिषे नीट लेते हैं यहां लगा लगा लीए ठीक है यह जूड़ि हम सक्कश उसा को पर अब हम सको फ्राइं यहां पर पैन मैंने गरम कर लिया है और रो की आच मैंने रखिमी ए और इसको मैं इस साइट को से जहां पर मक्खन था ना वहां से मैंने पड़ लेता है अब यह सिक रहा है दूसरी साइट पर भी हम यह मक्खन का जो है गार्लिक का पेस्ट यह हम लगा रहे हैं इसके उपर यह नीचे की साइट सिक जाए ही फिए गार्षिक है इस्टे प्रस्कर नीचे से लिए और रहा है करें आधि नाशनिकर पटा इसा जल जाने कीवाधिशां एवाव की और क्रता है कि इसमें से चीज गिर जाए है कि इसमें से निकल गई है यानि कि मैल्ट नहीं हुई है चीज हम इस चीज को उठाकर स्लाइस के अंदर वापस करें अगर यह मैल्ट हो चुकी होती तो यह तरह ना गिरती तो हम इसके मेल्ट होने का इनतजार करें तो से सिकने का थोड़ा सब्सक्राइब होने का अ कि जुमक्षन है वापस इसी तरह अंच पहले वह अन्हें की करती है यह धाक्कि पर क्रिस्पीजा देती है और पूर देती है हमने प्रिर्विम्म त्यार हो गया फिए यह सकते हैं इसाइट बिया है देख में सरका देखे में नियुक्त सकते हैं इस दूना साइट के अच्छी तरीका से बस अब मैं इसको उतार लेती हूं जब इसी तरह एक तिर से जिस्ट भी हो गया इसी तरह किसम ये इस्टर स्लाइस भी कर दो ठीक है बस आज हलकी होनी चाहिए ताके फॉरण से जलना ठीक है नहीं सब बहुत ही हलकी आज कर दिया यह बहुत गरम हो गया था इसके ओपर भी यह जो मखें का सॉस है यह मैं लगा दूंगी इस पर यह शेघर बड्ने कर दज कर दूंगी हो दूंगी यह भैसर जल एज टाब 좋तव जया यह दिस्टा लोगरहा में का सउसल में हो ताके थिक है यह हमारे चीजी गार्लिक ब्रेट के यार होके हैं और अब बस में इसके कटिंग करके आपको दिखाती हूँ और इसके साथ खाया जाने वाला सॉस भी मैं आपको बताती हूँ जिस समझें के इस गार्लिक ब्रेट का जो है लुट्स दोबाला ठीक है चलें जिए मैं काट रह बहुत ही असान है ज़रें शुरू यहां पर एक आप फ्राइंग पैन ले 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 लिए जिसमें पनाएंगे तो उसमें एक चमचा तकरीबान एक टेबल स्पून बटर कर दो ठीक है और हलकी आंच होनी चाहिए विए मक्षन एक दम से जलना शुरू हो जाता है ठी वन फोर्ट का ठीक है वो हम डाल देंगे साथ यह देख सकते हैं मक्षन भी पिगल रहा है ठीक है और इसको मैं चला लेती हूं मक्षन को दूद में अच्छी तरी खिसे में मिक्स कर देती हूं साथ यह पॉडर मिल्क रखावाए मैंने वन टी स्पून यह भी इसमें मैंने टीक है और इसको मैं मिक्स कर लेती हूं ताकि उबाला जाए इसमें तोड़ी से आच मैंने तेज कर दिये आप देख सकते हैं उबाला ना शुरू हो के अब इस स्टेज पर हम यह मैंने चीज रखी हुए यह हम स्लाइस और पर लगा रहे होते हैं सिंपल सी साधर चीज जो शुरून है और इसमें डाल देती हुं सारी सख चाल करके जाए बास इसको भी मिसमें मिक्स कर लेंगे बस अब इसके कुबाल का हम इंतजार करना है कि यह गाड़ा हो जाए जैसा हमें चाहिए गाड़ा बन इसमें उस हद तक हम इसे पका लेंगे जादा टाइम नहीं ले गाई है बस एक कुबाल आने के देए अब आप देख सकते हैं यह गाड़ा होना शुरू हो गया है और मैंने चूला बंद कर दिया है और यह तया है अब मैं इसको एक बॉल में निकाल लेती हूँ बहुत ही मज़ेदार है गार्लिक ब्रेट के साथ खाएं या पराठी के साथ भी आप इसको खा सकते हैं बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही असान है यह भी हमारा तयार हो गया बस आप इसके उपर मैं थोड़ असा होरीगानो जो है वो दाउदूंगी डैकुरेशन के है यह मारे गानो है यह मिस्टेट पर डादे है यह हमारा सौस तयार हो गया है यह गार्लिक ब्रेड है इसको इसको साथ बनाएएगा ट्राइ कीजिएगा इंजॉय कीजिएगा और इसके साथ याप मन्नों के इजाज़त दीजिए इन्शाला तरह नेक्स वीडियो में आप तरह वीडियो में जो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकान को प्रेस करें, ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो आप तो फॉरन पहन सकें.